हेलो स्टूडेंट्स, आज आप लोग का भाग 13 होगा गबन। रमा को आज यह नहीं नई बात मालूम हुई। सोचा आखिर सुबह को घर मैं घर पर ही बैठा रहता हूँ, अगर यहाँ आकर बैठ जाऊँ तो रोज़ दस पाँच रुपये हाथ आ जाए, फिर तो छः महीने में यह सारा झगड़ा साफ हो जाए। मान लो रोज़ यह चांदी ना होगी, पंद्रह ना सही, दस मिलेंगे, पाँच मिलेंगे। अगर सुबह को पाँच रोज़ पाँच रुपये मिल जाए और इतने ही दिन भर में और मिल जाए तो पाँच छः महीने में ऋण से मुक्त हो जाऊँगा। उसने दराज खोलकर फिर रजिस्टर निकाला। यह हिसाब लगा लेने के बाद अब रजिस्टर में हेर फेर कर देना उसे इतना भयंकर जान पड़ा। नया रंगरूट जो पहले बंदूक की आवाज़ से चौंक पड़ता है, आगे चलकर गोलियों की वर्षा में नहीं घबराता। रमा दफ्तर बंद करके भोजन करने करने घर जाने वाला ही था कि एक बिसाती का ठेला पहुँचा। रमा ने कहा, लौट कर चुंगी लूँगा। बिसाती ने मिन्नत करनी शुरू की। उसे कोई बड़ा जरूरी काम था। आखिर दस रुपये पर मामला ठीक हुआ। रमा ने चुंगी ली, रुपए जेब में रखे और घर चला। पच्चीस रुपये केवल दो ढाई घंटों में ही आ गए। अगर एक महीने में यह औसत रहे तो पल्ला पार है। उसे इतनी खुशी हुई कि वह भोजन करने घर न गया, बाजार से कुछ भी न मंगवाया। रुपए बुनाते हुए उसे एक रुपये कम हो जाने का ख्याल हुआ। वह शाम तक बैठा बैठा काम करता रहा। चार रुपये और वसूल हुए, चिराग जले, वह घर चला तो उसके मन मन पर से चिंता और निराशा का बहुत कुछ बोझ उतर चुका था। अगर दस दिन यही तेजी रहा तो रतन से वह मुँह चुराने की नौबत न आएगी। नौ दिन गुजर गए। रमा रोज प्रातः दफ्तर जाता और चिराग जले लौटता। वह रोज यही आशा लेकर जाता कि आज कोई बड़ा शिकार फंस जाएगा, पर वह आशा न पूरी होती। इतना ही नहीं, पहले दिन की तरह फिर कभी भाग्य का सूर्य न चमक चमका। फिर भी उसके लिए कुछ कम श्रेय की बात नहीं थी कि नौ दिनों में उसने सौ रुपये जमा कर लिए थे। उसने एक पैसे का भी न खाया था। जालपा ने कई बार कहा, चलो कहीं घूम आवे, तो उसे भी उसने बातों में ही टाला। बस कल का दिन और था। कल अगर रतन कंगन मांगेगी तो उसे वह क्या जवाब देगा। दफ्तर से आकर वह इसी सोच में बैठा हुआ था, क्या वह एक महीना भर के लिए न मान जाएगी? इतने दिन और न बोलती तो शायद उस, वह उसे ऋण हो जाता। उसे विश्वास था कि मैं उससे चिकनी चुपड़ी बातें करके राजी कर लूँगा। अगर उसने जिद की तो मैं उसे कह दूँगा, सराफ रुपए नहीं लौटाता। सावन के दिन थे, अंधेरा हो चला था। रमा सोच रहा था, रमेश बाबू के पास चलकर दो चार बाजियाँ खेलाऊं, मगर बादलों को देख देख रुक जाता था। इतने में रतन आ पहुँची। वह प्रसन्न न थी। उसकी मुद्रा कठोर हो रही थी। आज वह लड़ने के लिए घर से तैयार होकर आई है और मुरव्वत और मुलाजे की कल्पना को भी कोसों दूर रखना चाहती है। जालपा ने कहा, तुम खूब आई, आज मैं भी जरा तुम्हारे साथ घुमाऊंगी। इन्हें काम के बोझ से आजकल सिर उठाने की भी फुर्सत नहीं है। रतन ने सुस्ता से कहा, मुझे आज बहुत जल्द घर लौट जाना है, बाबूजी को कल की याद दिलाने आई हूँ। रमा उसका लटका हुआ मुँह देखकर ही मन में सहम रहा था। किसी तरह उसे प्रसन्न करना चाहता है। बड़ी तत्परता से बोला, जी हाँ खूब याद है। अभी शराब की दुकान से चला रहा हूँ। रोज सुबह शाम घंटे भर हाजिरी देता हूँ, मगर इन चीज़ों में समय बहुत लगता है। दाम तो कारीगरी के हैं। मालियत देखिए तो कुछ नहीं, दो आदमी लगे हुए हैं, पर शायद अभी एक महीने से कम में चीज़ तैयार ना हो, पर होगी लाजवाब, जी खुश हो जाएगा। पर रतन जरा भी न पिघली तिनकर बोली अच्छा अभी महीना भर और लगेगा? ऐसी कारीगरी है कि तीन महीने में पूरी ना हुई। आप उसे कह दीजिएगा मेरे रुपए वापस कर दे। आशा के कंगन देवियाँ पहनती होंगी, मेरे लिए ज़रूरत नहीं है। रमानाथ, एक महीना न लगेगा, मैं जल्दी ही बनवा दूँगा। एक महीना तो मैंने अंदाजन कह दिया था, अब थोड़ी ही कसर रह गई है, कई दिनों तो नगीने तलाश करने में लग गए। रतन, मुझे कंगन पहनना ही नहीं है भाई, आप मेरे लौट रुपए लौटा दीजिए बस। सुनार मैंने बहुत देखे हैं, आपके दया से इस वक्त भी तीन जोड़े कंगन मेरे पास होंगे, पर ऐसी धांधली कहीं नहीं देखी। धांधली के सब पर रतन रतन तिलमिला उठा, रमा तिलमिला उठा उठा। धांधली नहीं, मेरी हिमाकत कहिए, मुझे क्या ज़रूरत है कि अपनी जान संकट में डालता। मैंने तो पेशगी रुपए इसलिए दिए दिए कि सुनार खुश होकर जल्दी से बना देगा। अब आप रुपए मांग रही हैं तो सराफे रुपए नहीं लौटा सकता। रतन ने तीव्र नेत्रों से देखकर कहा, क्यों रुपए नहीं लौटाएगा रमानाथ? इसलिए कि जो चीज़ आपके लिए बनाई है वह उसे कहाँ बेचेगा फिरेगा? संभव साल छह महीने में बिक सके, सबकी पसंद एक सी तो नहीं होती। रतन ने त्योरिया चढ़ाकर कहा, मैं कुछ नहीं जानती, उसने देर की है, उसका दंड भोगे। मुझे कल या तो कंगन ला दीजिए या फिर रुपए। आपसे यदि शराब से दोस्ती है, आप मुलाहिजा हैं और मुरव्वत के सबब से कुछ न कर सकते हो तो मुझे उसकी दुकान दिखा दीजिए। नहीं आपको शर्म आती हो तो उसका नाम बता दीजिए, मैं पता लगा लूँगी। वह अच्छी दिल लगी है, दुकान नीलाम करा लूँगी, जेल भिजवा दूँगी। इन बदमाशों से लड़ाई के बगैर काम नहीं चलता। रमा अप्रतिभ होकर ज़मीन की ओर ताकने लगा। वह कितनी मनहूस घड़ी थी जब उसने रतन से रुपए लिए। बैठे बिठाए विपत्ति मोल ली। जालपा ने कहा, सच तो यह नहीं, सच तो है, इन्हें क्यों इन्हें शराब की दुकान पर नहीं ले जाते? चीज़ आँखों से देखकर उन्हें संतोष हो जाएगा। रतन, मैं अब चीज़ नहीं लेना चाहती। रमा ने कांपते हुए कहा, अच्छी बात है, आपको रुपए कल मिल जाएँगे। रतन, कल किस वक्त? रमानाथ, दफ्तर से लौटते वक्त लेता आऊँगा। रतन, रुपए पूरे लूँगी, ऐसा ना हो कि दो चार सौ दो सौ दो सौ रुपये देकर टाल दे। रमानाथ, कल आप अपने सौ रुपये ले जाइएगा। यह कहता हुआ रमा मर्दाने कमरे में आया और रमेश बाबू के नाम एक एक रुक्का लिखकर गोपी से बोला, इसे रमेश बाबू के पास ले जाओ और जवाब लिख, लिखाते आना। फिर उसने एक दूसरा रुक्का लिखकर विश्वम्भर को दिया कि मणिकदास को लिखाकर जवाब लाए। विश्वम्भर ने कहा, पानी आ रहा है। रमानाथ तो रमानाथ तो क्या सारी दुनिया बह जाएगी? दौड़ते हुए जाओ। विश्वम्भर, और वह जो घर पर न मिले? रमानाथ, मिलेंगे, वह इसी वक्त कहीं नहीं जाते।
आज जीवन में पहला अवसर था कि रमा ने दोस्तों से रुपए उधार मांगे। आग्रह और विनय के जितने शब्द उसे याद आए उनका उपयोग किया। उसके लिए यह बिल्कुल नया अनुभव था। जैसे पत्र आज उसने लिखे वैसे ही पत्र उसके पास कितनी बार आ चुके थे। उन पत्रों को पढ़कर उसका हृदय इतना द्रवित हो जाता था, पर विवश होकर उसने उसे बहाने करने पड़ते थे। क्या रमेश बाबू भी बहाना कर जाएँगे? उनकी आमदनी ज़्यादा है, खर्च कम। वह चाहे तो रुपए का इंतज़ाम कर सकते हैं। क्या मेरे साथ इतना सुलूक भी न कर सकेंगे? अब तक दोनों लड़के लौट कर नहीं आए। वह द्वार पर टहलने लगा। रतन की मोटर अभी तक खड़ी थी। इतने में रतन बाहर आई और उसे टहलते टहलते देखकर भी कुछ न बोली। मोटर पर बैठी और चल दी। दोनों कहाँ रह गए अब तक? कहीं खेलने लगे होंगे। शैतान तो है ही, जो कहीं रमेश रुपए दे दे तो चांदी है। मैंने तो मैंने दो सौ नाहक मांगे, शायद उसने रुपए उनके पास न हो। ससुराल वालों की नोच खसोट से कुछ रहने को भी तो नहीं पाता। माणिक चाहे तो हज़ार पाँच सौ दे सकता है, लेकिन देख लेकिन देखा चाहिए आज परीक्षा हो जाएगी। आज अगर इन रुपये लोगों ने रुपए न दिए होते न दे तो फिर बात न पूछूँगा। किसी का नौकर नहीं हूँ कि जब वह शतरंज खेलने को बुलाएँ तो दौड़ा चला आऊँ जाऊँ। रमा किसी की आहट पाता तो उसका दिल ज़ोर से धड़कने लगता था। आखिर विश्वम्भर लौटा। माणिक ने लिखा था, आजकल बहुत तंग हूँ, मैं तो तुम्हें तुम्ही से मांगने वाला था। रमा ने पुर्जा फाड़ कर फेंक दिया, मतलब ही कहीं का। अगर सब इंस्पेक्टर ने मांगा होता तो पुर्जा देखते ही रुपए लेकर दौड़ जाते। और खैर देखा जाएगा, चुंगी के लिए माल तो आएगा ही, इसकी कसर तब निकल जाएगी। इतने में गोपी भी लौटा लौटा। रमेश ने लिखा था, मैंने अपने जीवन में दो चार नियम बना लिए हैं और बड़ी कठोरता से उनका पालन करता हूँ। उनमें से एक नियम यह भी है कि मित्रों से लेन देन का व्यवहार न करूँगा। अभी तुम्हें अनुभव नहीं हुआ है, लेकिन कुछ दिनों में हो जाएगा। जहाँ मित्रों से लेन देन शुरू हुआ वहाँ मनमुटाव होते देर नहीं लगती। तुम मेरे दोस्त हो, मैं तुमसे दुश्मनी नहीं करना चाहता, इसलिए मुझे क्षमा करो। रमा ने इस पत्र को इस पत्र को भी फाड़ कर फेंक दिया और कुर्सी पर बैठकर दीपक की ओर टकटकी बाँध कर देखने लगा। दीपक उसे दिखाई देता था, इसमें संदेह है। इतना ही इतनी ही एकाग्रता से वह कदाचित आकाश की काली अवैध मेघराशि की ओर ताकता। मन की एक दशा वह भी होती है जब आँखें खुली होती है और कुछ नहीं सूझता, कान खुले रहते हैं और कुछ नहीं सुनाई देता। संध्या हो गई थी। म्यूनसिपैलिटी के अहाते में सन्नाटा छा गया था। कर्मचारी एक एक करके जा रहे थे। मेहतर कमरों में झाड़ू लगा रहा था। चपरासियों ने भी जूते पहनना शुरू कर दिए थे। खोचे वाले दिन भर की बिक्री के पैसे गिन रहे थे, पर रमानाथ अपनी कुर्सी पर बैठा रजिस्टर लिख रहा था। आज भी वह प्रातः काल आया था, पर आज भी कोई बड़ा शिकार न फंसा। वही दस रुपये मिलकर रह गए। अब अपनी आबरू बचाने का उसके पास और क्या उपाय था। रमा ने रतन को झांसा देने की ठान ली। वह खूब जानता था कि रतन की यह अधीरता केवल इसलिए है कि शायद उसके रुपए मैंने खर्च कर दिए। अगर उसे मालूम हो जाए कि उसके रुपए तत्काल मिल सकते हैं तो वह शांत हो जाएगी। रमा उसे रुपए से भरी हुई थैली दिखाकर उसका संदेह मिटा देना चाहता था। वह खजांची साहब के चले जाने की राह देख रहा था। उसने आज जानबूझकर देर की थी। आज की आमदनी के आठ सौ रुपये उसके पास थे।
उसे वो अपने घर ले जाना चाहता था। खजांची ठीक चार बजे उठा। उसे क्या गरज थी कि रमा से आज की आमदनी माँगता। रुपए गिनने से ही छुट्टी मिली। दिन भर बही लिखते खाते लिखते लिखते और रुपए गिनते गिनते बेचारे की कमर दुख रही थी। रमा को जब मालूम हो गया कि खजांची साहब दूर निकल गए होंगे तो उसने रजिस्टर बंद किया और चपरासी से बोला, थैली उठाओ, चलकर जमा कराएँ। रमा ने आँखें फाड़कर कहा, खजांची बाबू चले गए, तुमने मुझसे कहा क्यों नहीं? अभी कितनी दूर गए होंगे? चपरासी, सड़क के नुक्कड़ तक पहुँचे होंगे। रमानाथ, ये आमदनी कैसे जमा होगी? चपरासी, हुक्म हो तो बुलाऊं? रमानाथ, अजी जाओ भी, अब तक तो कहा नहीं, अब उन्हें आधे रास्ते से बुलाने जाओगे? हो तो हो तुम भी निरे बछिया के ताऊ, आज ज़्यादा छान गए थे क्या? खैर, रुपए इसी दराज में रखे रखे रहेंगे, तुम्हारी ज़िम्मेदारी रहेगी। चपरासी, नहीं बाबू साहब, मैं यहाँ रुपए नहीं रखने दूँगा, सब घड़ी बराबर नहीं जाती, कहीं रुपए उठ जाए तो मैं बेगुनाह मारा जाऊँ। सुबेते का ताला भी तो नहीं है यहाँ। रमानाथ, तो फिर ये रुपए कहाँ रखूँ? चपरासी, हुजूर अपने साथ लेते जाएँ। रमा तो यही चाहता था। एक इक्का मंगवाया, उस पर रुपयों की थैली रखी और घर चला। सोचता जाता था कि अगर रतन भभकी में आ गई तो क्या पूछना, कह दूँगा दो ही दो ही चार दिन की कसर है, रुपए सामने देखकर उसे तसल्ली हो जाएगी। जालपा ने थैली देखकर पूछा, क्या कंगन न मिला? रमानाथ, अभी तैयार नहीं था, मैंने समझा रुपए लेता चलूँ जिसमें उन्हें तस्कीन हो जाए। जालपा, क्या कहा शराफ ने? रमानाथ, क्या कहा, आजकल करता है, अभी रतन देवी आई नहीं? जालपा, आती ही होंगी, उसे चैन कहाँ। जब चिराग जले तक रतन न आई तो रमा ने समझ सम, समझा अब न आएँगी। रुपए अलमारी में रख दिया और घूमने चल दिया। अभी उसे दस मिनट भी ना हुए होंगे कि रतन आ पहुँची और आते ही आते बोली, कंगन तो आ गए होंगे। जालपा, हाँ आ गए हैं, पहन लो। बेचारे कई दफ़ा शराब के पास गए, अभागा देता ही नहीं, हिले हवाले करता है। रतन, कैसा शराफ है कि इतने दिन से हिले हवाले कर रहा है। मैं जानती कि रुपए झमेले में पड़ जाएँगे तो देती ही नहीं, देती क्यों? न रुपए मिलते हैं न कंगन मिलता है। रतन से यह बात ऐसे अविश्वास के भाव से कही कि जालपा जल उठी। गर्व से बोली, आपके रुपए रखे हुए हैं, जब चाहिए ले ली जाइए, अपने बस की बात तो है नहीं, आखिर जब शराब देगा तभी तो लाएँगे। रतन कुछ वादा करता है, कब तक देगा? ये आप लोग का भाग तेरह हुआ। सो आज के लिए इतना ही, thank you.